नमस्कार दोस्तों, politicalnetaji में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, पिछला वीडियो में आप बात किया हमने रेस्ट नहीं मिलने के संबंध में और आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया उस वीडियो को, इसके लिए धन्यवाद। आज हम बात करेंगे कि spouse ground transfer में मैंने वैसे कई तरह के वीडियोस बनाए हैं। Spouse ground transfer के आप लोगों ने वीडियो को बहुत देखा है, बहुत सारे क्वेश्चंस भी किए हैं। आज का जो वीडियो है वो रेलवे के spouse ground transfer पे नहीं है, बल्कि ये है बैंक में अगर कोई एम्प्लॉय काम कर रहा है तो उसके लिए फीमेल एम्प्लॉय के लिए spouse ground transfer के रिक्वेस्ट के संबंध में 2014 में एक लेटर इशू किया गया था। तो उस समय public sector banking including IDBI and SBI associates के लिए जो लेटर इशू हुआ था, सब्जेक्ट था transfer of female employees in public sector banks minimising their hardship, यानी उनकी समस्याओं को कम करने के लिए फीमेल एम्प्लॉयज़ के जो transfer है उसके रिलेटेड है। इस पे चलिए चार लाइन डिस्कशन करते हैं। समय नहीं मिलने के चलते कई बार मैं सिर्फ वॉइस वाले वीडियो बना पाता हूँ, प्रयास करता हूँ कि मैं खुद भी आके वीडियो बनाऊँ, जो कि मैं आगे करने वाला हूँ। तो चलिए इसमें देखते हैं। It has been brought to the notice of this department that female employees of public sector banks, married और unmarried, when placed transferred away from their husband or parents as the cause may be to distant location, face a genuine hardship and develop a feeling of insecurity. Keeping in this view, it has been decided, यानी पब्लिक सेक्टर बैंक में जो फीमेल एम्प्लॉयज़ काम करती है, चाहे वो उनकी शादी हुई हो या वो अविवाहित हो, दोनों स्थिति में जहां उनका transfer होता है या जहां उनकी पोस्टिंग होती है, या तो उनके पति से दूर या उनके पेरेंट्स से दूर, ऐसे स्थिति में दूर में मतलब घर से दूर काम करने पर उन्हें कई तरह की समस्याओं का सामना करता है, करना पड़ता है, जो उनमें असुरक्षा की भावना पैदा करता है। वो अपने आप को असुरक्षित महसूस करते हैं। इस बात को ध्यान में रखते हुए नंबर एक, to accommodate as far as possible place transferred of married female employees on her request at a place where her husband is stationed और as near as possible to that place और वाइस वर्सा, यानी उनको एकोमोडेट करने के लिए, सुविधा प्रदान करने के लिए उसे या तो जॉब पोस्ट transfer या पोस्टिंग विवाहित महिला कर्मचारी को उनके रिक्वेस्ट पे ऐसी जगह कहाँ किया जाए जहां पर उनके पति पोस्टेड है, नियुक्त है, या उनके सबसे नज़दीकी जगह पे किया जाए, कुछ ऐसा ही ताकि वो नज़दीक में अपने हस्बैंड के रह के ड्यूटी कर पाए और कई तरह के हार्डशिप का सामना ना करना पड़े।
दूसरा टॉपिक था to accommodate as far as possible placement transfer of unmarried female employees on her request at a place where her parents are stationed और as near as possible to that place. यानी अगर अनमैरिड फीमेल एम्प्लॉय है तो उसे उसके पेरेंट्स के पास प्लेसमेंट दिया जाए या transfer किया जाए उनके रिक्वेस्ट पर। और इस रूल को एडवाइस किया जाता है कि इसे पॉलिसी बनाया जाए, बोर्ड से अप्रूवल लिया जाए और जो पेंडिंग रिक्वेस्ट है उस पर भी इसे इंप्लीमेंट किया जाए और इस रूल को इमीडिएट इम्पैक्ट के साथ, इमीडिएट इफेक्ट के साथ इंप्लीमेंट किया जाए और एक कंफर्मेशन भी भेजा जाए कि इस तरह का एडॉप्शन ऑफ पॉलिसी बैंक ने स्टार्ट कर दिया है। तो ये किसी भी अन्य गवर्नमेंट या सेंट्रल बैंक से तो बेहतर spouse ground transfer का है मेरे नज़रिए से, कह सकते हैं आप। ये 2014 का है, 8 साल पुराना है, तो ज़रूरी थोड़ी है कि ये इम्प्लीमेंटेशन में भी होगा, कुछ ना कुछ मॉडिफिकेशन आ ही गया होगा 100%। लेकिन ये कितनी अच्छी बात है कि इसमें कहीं भी यह नहीं कह रहा है कि आपका spouse या हस्बैंड या पेरेंट्स का किसी गवर्नमेंट जॉब में ही होना जरूरी। यहाँ सिर्फ इस बात पे गौर किया गया है कि आपके हस्बैंड के पास आपको जॉब दिया जाए या आपके पेरेंट्स के नज़दीक में आपको जॉब दिया जाए, ताकि आपको किसी प्रकार के हार्डशिप का सामना ना करना पड़े। और इसे इम्प्लीमेंट किया जाए इमीडिएट बेसिस पे और इम्प्लीमेंटेशन का एक नोटिस उन्हें भी भेजा जाए और जो पेंडिंग केसेस हैं उन पे भी इम्प्लीमेंटेशन किया जाए। तो ये कहीं ना कहीं ये दिखाता है, आप कह रहे हैं कि 8 साल पुराना लेटर है, अगर आप ऐसा कह रहे हैं तो मैं 50 साल पुराने लेटर का भी जिक्र करूंगा कल या परसों में, उसे भी देखिएगा अलग डिपार्टमेंट का। ये कहीं ना कहीं ये सारे लेटर आपको आने वाले समय में कहीं ना कहीं लड़ने के लिए, अपनी बात को रखने के लिए, अपने हक के लड़ाई के लिए, spouse ground transfer पे रिलीविंग के लिए मददगार साबित होगा ये सारे लेटर। इसके एनालिसिस को देखिए और उसके बाद फाइट करिए कि क्यों नहीं रिलीव किया जाए, क्यों नहीं transfer किया जाए। और तब आप अगर फाइट करेंगे तो आपका transfer निश्चित रूप से होगा, क्योंकि हर सरकार ने, हर गवर्नमेंट ने कुछ ना कुछ spouse ground transfer पे नज़दीक में, सेम जगह पे या एक ही जगह पे पोस्टिंग के लिए, transfer के लिए नियम बनाए हैं। दिक्कत हो जाती है इग्नोरेंस की, पता नहीं होना, सही तरीके से इम्प्लीमेंट नहीं होना और लाल फीताशाही और बाबूगिरी में फाइलों का पिसते हुए रह जाना, उसके चक्कर में लोगों की कई बार समस्याएं और ज़िंदगी तक बर्बाद होते रहती है, कई महीनों तक, कई सालों तक। तो ये लेटर बस इसलिए है कि आपको एक दिशा निर्देश मिले, गाइडेंस मिले कि ये ये चीज़ें बैंक में भी इंप्लीमेंट हो रही है, बैंक के लोगों ने भी मुझे क्वेश्चन पूछे हैं, रेलवे में भी है, सेंट्रल गवर्नमेंट में भी है, कल एक अलग दूंगा लेटर, उसमें भी रहेगा। तो इन सारे लेटर को अगर आप एक साथ मर्ज करेंगे तो कहीं ना कहीं आप बहुत बेहतरीन तरीके से फाइट कर सकते हैं, अपने हक पे ज़्यादा जोर से एम्फेसिस करके उसे सही दिशा दे सकते हैं कि नहीं, क्यों नहीं transfer हो और क्यों नहीं रिलीविंग हो। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये जो अलग तरह का लेटर आया, इस तरह के लेटर के साथ अगर एक्सप्लेनेशन के साथ मैं आता हूँ तो कैसा रहेगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।